मुख्यमंत्री आवास पर आज बीजेपी कोर ग्रुप की महत्वपूर्ण बैठक बुलाई गई थी और ये बैठक अब खत्म हो चुकी है, क्योंकि बैठक के बाद जो कोर ग्रुप के तमाम मेंबर हैं वो यहां से मुख्यमंत्री आवास से निकल रहे हैं। देखा जाए तो आज की बैठक में मुख्यमंत्री के साथ दोनों डिप्टी सी एम, प्रदेश अध्यक्ष और साथ में संगठन महामंत्री इस बैठक में शामिल हुए। अगर बैठक में मुद्दों की बात करें तो माना जा रहा है कि जो संभावित कैबिनेट विस्तार है, चूंकि इस बात की प्रबल संभावना है कि कल यानी कि रविवार को कैबिनेट विस्तार होने जा रहा है, तो कैबिनेट विस्तार को लेकर चर्चा हुई है। साथ में इक्कीस मार्च को जो विधान परिषद का चुनाव होना है, विधान परिषद चुनाव में बीजेपी के कौन कौन से प्रत्याशी होंगे उनके नामों पर मंथन हुआ है और साथ में आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर जो बीजेपी की रणनीति है, साथ में जो सहयोगी हैं, सहयोगियों के साथ सीट बंटवारे का जो फॉर्मूला है उस पर भी आज कोर ग्रुप की बैठक में मुहर लगी है। कुल मिलाकर कह सकते हैं कि लोकसभा चुनाव को लेकर और मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर जो आज की बैठक थी काफी महत्वपूर्ण थी। वीडियो जर्नलिस्ट निखिल गौड़ के साथ अविनाश सिंह, News State लखनऊ।
अविनाश हमारे सहयोगी अधिक जानकारी के लिए इस वक्त हमारे साथ जुड़ रहे हैं। अविनाश, ये कोर कमेटी की बैठक हुई है और इसमें कहीं ना कहीं एम एल सी पदों को लेकर जो चुनाव होना है उसको लेकर भी चर्चा हुई है और क्या आने वाले जो लोकसभा चुनाव उसको लेकर भी कुछ बात हुई।
शुभम, देखिए आज जो कोर ग्रुप की बैठक हुई है, आज की बैठक में तीन महत्वपूर्ण मुद्दों पर चर्चा हुई है। सबसे पहले कैबिनेट विस्तार को लेकर चर्चा हुई, क्योंकि देखा जाए तो कल कैबिनेट विस्तार संभावित था। वैसे में जो चर्चित चेहरे हैं, चाहे हम राजभर की बात करें, दारा सिंह चौहान की बात करें या फिर आर एल डी के विधायकों की बात करें, इसके अलावा चूंकि इस बात की संभावना है कि बीजेपी संगठन से किसी ओ बी सी चेहरे को मंत्रिमंडल में भेज सकती है, जगह दे सकती है। तो अगर बात करें तो इसी महीने इक्कीस मार्च को विधान परिषद का चुनाव होना है तेरह सीटों के लिए और देखा जाए तो तेरह में से दस सीटों पर भाजपा के जो प्रत्याशी हैं उनका जीतना बिल्कुल तय माना जा रहा है। लेकिन संख्या बल के हिसाब से अगर बीजेपी ग्यारहवां प्रत्याशी उतारती है तो जाहिर सी बात है कि परिस्थितियां जो होंगी राज्यसभा चुनाव की तरह होंगी। तो वैसे में बीजेपी संख्या बल कैसे जुटाएगी, किस तरीके किस तरीके से समर्थन जुटाएगी, उसको लेकर भी आज की जो बैठक हुई है कोर ग्रुप की उसमें चर्चा हुई है। इसके अलावा आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर भी आज की कोर जो कोर ग्रुप की बैठक थी उसमें बातचीत हुई है, क्योंकि देखा जाए तो पहली लिस्ट बहुत जल्द आने वाली है और ऐसी जानकारी सामने आ रही है कि बीजेपी ने उत्तर प्रदेश में अड़तालीस नामों को फाइनल कर लिया है, यानी कि अस्सी में से जो अड़तालीस सीटें हैं उस पर कौन कौन से प्रत्याशी हैं, आला कमान यानी कि जो केंद्रीय चुनाव समिति है। और
अविनाश, अगर हम देखें राज्यसभा चुनाव जब अभी हुआ था तो आठवां प्रत्याशी बीजेपी ने अंतिम चरण में उतारा और उसके बाद क्रॉस वोटिंग देखने को मिली और बीजेपी प्रत्याशी की जीत भी हुई। जैसा कि आप बता रहे हैं दस प्रत्याशियों की जीत सुनिश्चित है। अगर ग्यारहवां प्रत्याशी उतारती है बीजेपी तो कहीं ना कहीं क्रॉस वोटिंग देखने को मिल सकती है।
बिल्कुल, देखिए राज्यसभा चुनाव में सपा में एक बड़ी टूट देखने को मिली। तकरीबन आठ ऐसे विधायक थे जिन्होंने क्रॉस वोट किया। शर्जील इस्लाम ने जो उनका वोट था उसको अवैध करार दिया गया। तो निश्चित तौर पर अगर ग्यारहवां प्रत्याशी बीजेपी उतारती है तो जो परिस्थितियां होंगी वो राज्य चुनाव की तरह होगी। हालांकि देखिए दस में से चूंकि तेरह में से दस सीटों पर बीजेपी और तीन सीटों पर समाजवादी पार्टी के जो प्रत्याशी हैं वो उतरेंगे। लेकिन अगर बीजेपी ग्यारहवां प्रत्याशी उतारती है, हालांकि इसकी संभावना काफ, काफी कम लग रही है, क्योंकि देखा जाए तो संख्या बल के आधार पर अभी जो आ, आ, कह सकते हैं कि मजबूत जो एक झुकाव है वो समाजवादी पार्टी की तरफ दिखता है। लेकिन फिर भी अगर ग्यारहवां प्रत्याशी बीजेपी उतारती है तो जाहिर सी बात है कि जो विपक्षी खेमा है, विपक्षी खेमे में एक बार फिर से टूट हो सकती है, जैसा कि राज्यसभा चुनाव में देखने को मिला। तो अभी जब नामों की घोषणा होगी तब साफ हो जाएगा कि बीजेपी सिर्फ दस प्रत्याशी उतारती है या फिर ग्यारहवें प्रत्याशी को भी मैदान में ताल ठोकने के लिए उतारती है।
ठीक है, बहुत धन्यवाद अविनाश आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी के लिए बहुत शुक्रिया। बढ़ते हैं आगे।